जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gyan RBL में। दोस्तों आज हम बात करेंगे UPSSSC PET 2023 के जो परीक्षाएं होनी है दोस्तों उसके बारे में बात करेंगे। आपको पता है कि जिसका इंतज़ार था यानी एडमिट कार्ड का, वो चीज़ें आ चुकी हैं और शायद आप लोगों ने वो चीज़ें देख भी ली होंगी। ठीक है, अगर आप लोगों ने देखी दोस्तों तो आप अपने शहर का नाम और सेंटर किस ज़िले में गया दोस्तों उसका नाम कमेंट कर देंगे तो हमें भी अच्छा लगेगा, क्योंकि ये देख पाएंगे कि किसका कहाँ पर सेंटर गया है। ठीक है, तो चलिए इतना कर दीजिएगा। अब देखिए हम बात करें दोस्तों, आपका एडमिट कार्ड आ गया है तो क्या आप तैयार हैं? क्योंकि देखिए इस बार जो है केवल 20 लाख बच्चे दोस्तों फॉर्म डाले हैं 20 लाख के आसपास, और उसमें से दोस्तों आपको बता दें कि कुछ बच्चे एब्सेंट भी होंगे। ठीक है, तो और इस बार 35 जिलों में केवल आपके सेंटर बने हैं। ठीक है, तो ये सब चीज़ें काफ़ी चीज़ें हैं। और आपको बता दें कि आपको पढ़ना कहाँ से, कैसे पढ़ें और किस तरह पढ़ें दोस्तों, तो इन चीज़ों पे मैं आज आपको बताने वाला हूँ बहुत ही अच्छे तरीके से। देखिए पहली चीज़ क्या है कि अगर देखिए मैं जो कहने वाला हूँ उसको समझिएगा ध्यान से कि पढ़ाई कैसे करनी है। देखिए अब सबसे ज़्यादा जो चीज़ें होती है दोस्तों जीके का मेन रोल होता है। उसके बाद दोस्तों आपका मैथ्स, मैथ्स के दोस्तों पाई चार्ट और मैथ खुद दोस्तों 5 अंक का, और उसके अलावा 20 का पाई चार्ट, यानी 25 का दोस्तों पूरा खेला मैथ का होता है। ठीक है, तो इन चीज़ों को आपको मैथ, सबसे पहले मैथ पे आपको फोकस करना चाहिए। आपके पास जितना समय बचा दोस्तों मैथ पर बहुत अच्छे से फोकस करिए, उसके अलावा जीके पर। ठीक है, अब देखिए आपको बता दें कि जीके हमने दोस्तों पढ़ाई है फ्री ऑफ कॉस्ट में, तो आप हमसे पढ़ सकते हो। दोस्तों आपको बता दें कि हमसे पढ़ने का रीज़न क्या है आपका, तो मैं बता दूं कि मुश्किल से दोस्तों 20 से 25 मिनट की वीडियो होती हैं और फालतू की चीज़ें ना करके सीधा हम कंटेंट पर बात करते हैं। तो आपको प्लेलिस्ट पर जाना होगा, हमारे UPSSSC PET 2023 समर्पित बैच के नाम से हमने चलाई है क्लासेस फ्री ऑफ कॉस्ट में, जा करके एक बार आप देखिएगा, आपको बहुत ही शानदार तरीके से हमने सारी चीज़ें बताई हुई हैं, तो आपको मज़ा आ जाएगा। ठीक है, तो एक बार कोशिश करिए, जाइएगा एक बार जरूर देखिएगा प्लेलिस्ट पर जा, जा करके। ठीक है, तो यहाँ से आप जीके तैयार कर सकते हैं। ठीक है, उसके अलावा मैंने बताया क्या कि आपको मैथ पे दोस्तों फोकस करना है, पाई चार्ट पढ़िए, कहीं से भी पढ़िए, किधर से भी पढ़िए, मगर पढ़िए जरूर। ठीक है, उसके अलावा देखिए अब आ, कुछ बच्चों दोस्तों नोट्स चाहिए होते हैं, तो मैं आपको बता दूं, एक बार मैं एक चीज़ बता दूं कि भैया मैंने दोस्तों आपके लिए पीडीएफ नोट्स तैयार किए हैं और बहुत ही शानदार नोट्स हैं। ठीक है, जहाँ तक मेरा अनुभव दोस्तों, मैं खुद Junior Assistant सेलेक्टेड हूँ। ठीक है, तो आपको बता दें बहुत ही शानदार नोट्स हैं और इसका दोस्तों एकदम नॉमिनल फीस पे दोस्तों हमने ये रखा है मात्र दोस्तों 50 रुपये में। क्या क्या मिलेगा तो आपको दोस्तों इतिहास मिल जाएगा, आंदोलन, भूगोल, अर्थशास्त्र, संविधान और विज्ञान। इसके अलावा दोस्तों स्ट्रेटेजी का और हिंदी, ये सभी के सभी चैप्टर दोस्तों आपको मात्र 50 रुपये मिलेंगे। कहाँ पे मिलेंगे तो हमारा दोस्तों Gyan RBL ऐप को डाउनलोड करिएगा दोस्तों, वहाँ पर ऐसा ही थंबनेल लगा हुआ मिल जाएगा दोस्तों, जिसको आप जिस पे आप दोस्तों पेमेंट करके दोस्तों उस पर आप जा सकते हैं। ठीक है, तो ये समझ गए होंगे। इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यहाँ पे जाकर दोस्तों अगर आप चाहते हैं वास्तव में नोट्स दोस्तों कम समय में ज़्यादा कुछ तैयार करना दोस्तों, इन नोट्स को आप ले सकते हैं जिनको आप बहुत ही अच्छे तरीके से फॉलो कर सकते हैं और दोस्तों आपका बहुत ही अच्छा पेपर होगा, ठीक है। उसके अलावा अगर आप नोट्स नहीं लेना चाहते दोस्तों इसको पढ़ सकते हो दोस्तों, और बेहतरीन तरीके से हमने इस पर सारी क्लासेस दी हुई है, एक बार क्लासेस जाकर देखिए, उसके बाद आप नोट्स परचेज करिएगा, ठीक है। ऐसा मैं आ, बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूँ कि आप पहले नोट्स कर लीजिए। अगर आपके पास पहले से नोट्स है दोस्तों तो आपको फिर परचेज करने की आवश्यकता भी नहीं है, आप उन्हीं का रिवीजन करें, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। अब देखिए क्या पढ़ें तो सेलेक्टेड चीज़ें पढ़ें। देखिए जैसे मान लीजिए जीएस में दोस्तों आप कुछ भी पढ़ रहे हैं तो वो पहले आप सिलेबस को देखिए, सिलेबस में जो चैप्टर दिए ना पहले उन्हीं को पढ़िए। ऐसा नहीं कि आप पूरा का पूरा हिस्ट्री पढ़ डालें दोस्तों, पूरी हिस्ट्री पूरी हिस्ट्री नहीं पढ़नी, जितने भी दोस्तों उसमें चैप्टर दिए हुए हैं उन्हीं चैप्टर को दोस्तों केवल खास उन्हीं चैप्टर को आपको पढ़ना है, ठीक है। और कैसे पढ़ें तो दोस्तों आपको पता है कि जिन चीज़ों के ज़्यादा अंक पूछा ना दोस्तों उनको आप पहले कवर कर लें। जैसे कि आपका मैथ्स हो गया, ठीक, स्टैटिक हो गया, है ना, करंट अफेयर के लिए दोस्तों आप कोई पुस्तिका ले लें, ठीक है, वन ईयर की कोई भी दोस्तों, उसको आप अच्छे से दोहरा लीजिए एक बार अच्छे से दोस्तों उसको कर लीजिए, क्योंकि आप इधर उधर से पढ़ेंगे बहुत ज़्यादा समय व्यतीत होगा, तो उसको आप पढ़ लीजिए, ठीक है। और बहुत ही शानदार तरीके से उस समय से आपका सारे क्वेश्चन लगभग लगभग आ जाएंगे, चाहे आप स्पीडी ले लें या फिर दोस्तों घटना चक्र की जो भी चीज़ें आती है दोस्तों आप ले सकते हैं आपके हिसाब से जो आपको बेटर लगे, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि इस समय आप थोड़ा सा मतलब इधर उधर भटकने की बजाय एक जगह फोकस करिए, ठीक है। और मैं यही कहूँगा कि दोस्तों चैप्टर वाइज आप किसी चीज़ को बहुत ही अच्छे से रिवाइज करिए, ठीक है। जो चैप्टर आपको दिया हुआ है पेड में केवल और केवल दोस्तों उन्हीं चैप्टरों को आप रिवाइज करिए, फालतू के इधर उधर मत भटकिए, मेरा यही मानना है दोस्तों। और आपका स्कोर बहुत ही अच्छा होगा, शानदार होगा और बेहतरीन तरीके से होगा, ठीक है। और दोस्तों आपको पता है कि इस बार भी आपका सेंटर हो सकता है दूर गया, जैसे कि मेरे रायबरेली शहर का कानपुर गया है, ठीक है, यानी कि रायबरेली का दोस्तों कहाँ गया है, कानपुर, कानपुर। इसी प्रकार दोस्तों हो सकता है कि आप लोगों को और कहीं गया हो, दूर गया हो, ठीक है, क्योंकि 35 सेंटर ही इस बार बनाए गए हैं पूरे 75 जिलों में से केवल 35 जिले, ठीक है। तो ये चीज़ें हो सकती हैं, दिक्कत हो सकती है, हो सकता है आपको दूर कहीं भेज दी जाए, मगर दोस्तों आप थोड़ा सा सचेत होकर के दोस्तों पेपर दीजिएगा बहुत ही शानदार तरीके से, क्योंकि इसके बाद दोस्तों आपको बता दें कि लेखपाल की वैकेंसी आनी है, इसके अलावा Junior Assistant की दोस्तों फिर से आनी है, ठीक है, Junior Assistant की फिर से वैकेंसी आने वाली है, ठीक है। तो ये चीज़ आप समझ सकते हैं, बहुत ही शानदार तरीके से आ, आपके साथ दोस्तों ये चीज़ें होने वाली हैं। तो आप कोशिश करिए दोस्तों कि कैसे भी करके दोस्तों 75 प्लस यानी कि लगभग 80 के आसपास दोस्तों आ, मतलब अंक लाने की कोशिश करिए, तभी दोस्तों आपका फ्यूचर ब्राइट होगा, ठीक है। तो ये चीज़ समझ गए होंगे बहुत ही शानदार तरीके से। एक चीज़ मैं और आपको बता दूं दोस्तों, Junior Assistant का हमारा एक बैच चल रहा है, है ना। आप ऐप पर जाइए, ऐप पर जाकर दोस्तों देख सकते हैं। अगर आप ये नोट्स लेना चाहते हैं दोस्तों तो ले सकते हैं जा करके, ठीक है। मात्र पचास रुपये में आपको ये मिल जाएगा। चलिए, thank you, धन्यवाद, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।